बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। कल आपने देखा जो प्रोडिगल सन का सेकंड पार्ट हमने पढ़ा, उसमें आपने देखा कि वो जो उस शख्स का जो छोटा बेटा था जो गुमराह हो गया था, घर से भाग गया था, उसने जो घर की प्रॉपर्टी थी वो फजूल खर्च की थी और उसके बाद जब वो फाका कशी पर मजबूर हुआ, वो अपने बाप, वो घर वापस आया और अपने बाप से माफ़ी मांगी, तो बाप ने उसको माफ़ किया और अब बाप ने उसके लिए ज़ियाफ़त फीस्ट का इंतज़ाम किया, तो उसको बड़ा प्यार दिया, उसके लिए पेशेंटली उसके साथ, इम्पेशेंटली उसके साथ उसका इंतज़ार कर रहा था। तो बहरहाल उसका वो बेटा फिर वापस आ गया, उसको पछतावा हो गया, अपनी गलती का एहसास हो गया। तो आप देखते हैं क्या होता है। <clears throat> Then he was angry and would not go, but his father came out and entreated him. All these years, replied the son, I have been slaving for you, and I have never at any time disobeyed any of your orders, and yet you have never given me so much a kid for me to enjoy myself with my friends. But now that his son of yours is back, who has destroyed up your property, you have killed the fat goat for him. You, my dear son, said the father, are always with me, and all that is mine is also yours. We are bound to make merry and rejoice, for the brothers of yours was dead and has come back to life. He was lost and has been found. The father said to his oldest son that one should not forget to rejoice when a sinner repents and returns to God. It is a moment of pleasure that you that uh, your brother has realized his mistake and is seeking mercy and forgiveness. Let us accept him for the wants to become a good man. God teaches us to be kind and merciful. तो इसमें कुछ नए वर्ड्स हैं। फॉर एग्जांपल इसमें एक वर्ड है lost to the God, lost sorry, lost to the fold. Lost to the fold means गुमराह हो जाना, मतलब नफरमान हो जाना, गुमराह हो जाना। गॉन एस्ट्रे, इसको हम लिखेंगे गॉन एस्ट्रे। इसका मीनिंग है गॉन एस्ट्रे मीन्स गुमराह हो जाना, नफरमानी करना, मुकर जाना। इसके बाद है merry, merry M E R R Y, merry. Merry means खुशी, happy, H A P P Y, happy. Next है entreat. Entreat means request, R E Q U E S T, गुजारिश करना, विनती करना। Slaving, slaving means working very hard, working like a slave, गुलाम की तरह काम करना, ज़बरदस्त मेहनत करना, नौकर की तरह काम करना। Working like a slave, like a slave. <clears throat> Working like a slave. तो उसको हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। तो अपनी गलती का जब उसका वो बड़ा भाई आया, उसको पता नहीं था कि हमारे घर में ये ज़ियाफ़त का इंतज़ाम है, म्यूज़िक है, डांस है, ये सब कुछ क्यों इंजॉयमेंट रिजॉइसमेंट क्यों हो रहा है। तो उसने पूछा एक किसी से, मतलब अपने साथी से पूछा, तो उसने कहा कि आपका जो छोटा भाई है वो घर वापस आए, उसी की खुशी में ये सब कुछ हो रहा है। तो उसको बहुत गुस्सा हुआ, वो गुस्सा हुआ, तो उसने फादर से रिक्वेस्ट की, पूछा फादर से, बोला इन सालों में मैंने गुलाम की तरह यहाँ काम किया है, मैंने कभी आपका मतलब डिसओबे नहीं किया है, नाफरमान कभी नहीं हुआ मैं आपके ऑर्डर्स का मैं मुकम्मल तामील करता रहा, और आपने कभी मुझे खुशी खुशी मनाने का मौका ही नहीं दिया, मेरे साथ साथियों के साथ, फ्रेंड्स के साथ मुझे कभी खुशी खुशी मनाने का मौका नहीं। अब ये तुम्हारा ये आपके बेटा जिसने आपकी तमाम प्रॉपर्टी ज़ाया कर दी, फजूल खर्ची में उसको उड़ा दिया, और उसके बाद भी आप आपने वो आया और आपने ज़ियाफ़त का इंतज़ाम किया, फीस्ट का इंतज़ाम किया, उसके उसके मतलब लिए बड़ी एक मतलब बड़ा एक गोट मार दिया, तो ज़बरदस्त इंतज़ाम किया, ये क्या बात हुई, ये कोई इंसाफ है? तो बाप ने जवाब दिया, You my dear son, said the father, are always with me and all that is mine is also yours. उसने बोला बेटे <clears throat> ऐसी बात नहीं है, तो मैं हमेशा आपके साथ ही हूँ, तो जो कुछ मेरा है वो आपका भी है, मैं सब कुछ जो मैं खून पसीना एक करके ये कमा रहा हूँ, जमा कर रहा हूँ, ये आप ही के लिए है। We are bound to make merry and rejoice for the brothers of yours was dead and had come back to life. तो बोलना कि ये हमें ज़रूरी करना था, ये खुशी मनानी थी, रिजॉइस करना था, एंजॉय करना था, क्योंकि आपका जो भाई है वो बिल्कुल मरा हुआ था, बिल्कुल उसको ज़िंदगी दोबारा मिल गई, वो खोया हुआ था वो हमें दोबारा मिल गया, उसको ज़िंदगी दोबारा मिल गई। और the father said to his old son that one should not forget rejoice when a sinner repents and turn to God. तो बाप ने बेटे से कहा, बेटा याद रखो ये खुशी का मौका है, क्योंकि जब कोई अपने गुनाहों पे तौबा करता है, रिपेंट करता है, पछताता है और खुदा की तरफ वापस आता है, उसके बारगाह में वापस आता है, तो उसके लिए हमें खुशी मनानी चाहिए, रिजॉइस करना चाहिए, इंजॉय करना चाहिए। तो it's moment of, ये वाकई एक प्लेजर है, खुशी का लम्हा है कि आपके जो भाई ने उसने उसको अपनी गलती का एहसास हुआ है और अब खुदा के सामने आ गया, उसने माफ़ी मांगी, तौबा किया, तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि खुशी मनानी है इंजॉय करना है रिजॉइस करना है। Let's accept him for he wants to become a good man. तो चलो हम उसको धक्का नहीं देंगे, उसको हम एक्सेप्ट करेंगे क्योंकि वो अब आज से एक अच्छा इंसान बन गया, नेक इंसान बन गया है। क्योंकि खुदा हमें <clears throat> खुदा की जो तालीम है, गॉड की जो तालीम है, अल्लाह की जो तालीम है, वो ये है कि हमें मेहरबान रह, रहना चाहिए दूसरों पे, मर्सीफुल रहना चाहिए, रहम करना चाहिए, रहमत भरी नज़र से देखना चाहिए देखनी चाहिए जैसे कि अल्लाह अपने मखलूक से करता है प्यार, हमें भी उसके मखलूक से प्यार करना चाहिए क्योंकि वो आपका भाई है, आप उसने गलती मानी है, उस हमने उसको माफ़ किया है, तो तुम भी उसको माफ़ करो। तो आप लिहाजा बच्चों हमें इस कहानी से ये सबक मिलता है कि जब किसी को गलती का एहसास हो उसको माफ़ करना चाहिए। जब वो सच्ची तौबा करे तो उसको अल्लाह भी माफ़ करे, माफ़ करता है, सही मानों में उसको माफ़ करता है। और हमें भी चाहिए, इंसानों को भी चाहिए, आपका भाई हो, आपका फ्रेंड हो, कोई भी हो, तो उससे जब गलती का एहसास हो, वो आपके सामने माफ़ी माँगने के लिए आए तो आपको बिल्कुल उसको एब्सोल्युटली माफ़ करना चाहिए। तो बच्चों ये प्रोडिगल सन के बारे में था, जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रावेगेंट था, था जो फजूल खर्च था, तो बाप ने उसको क्या किया, उसको माफ़ किया क्योंकि उसने सच्ची तौबा कर ली, सच्ची सच्ची तौबा कर ली। तो हमें भी चाहिए कि जो भी कोई गलती करे उससे माफ़ करें। उम्मीद है आपको अंडरस्टैंड हुआ होगा। तो दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।